सितंबर माह की शुरुआत तुला राशि के लोगों के लिए कैसी होने वाली है? जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक सितंबर और 2 सितंबर के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए इस महीने की शुरुआत कैसी होगी? इस महीने की शुरुआत में, शुरुआत के दो दिनों में आपके लिए किस तरह के योग बन रहे हैं? क्या ग्रहों की स्थिति है, क्या नक्षत्रों की स्थिति है, किस तरह के लाभ मिलेंगे, कहाँ सावधानी रखनी होगी, क्या शुभ समय होगा और क्या शुभ रंग होगा। तो सारी जानकारी मिलेगी आपको आज की इस वीडियो में अपने जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में, फिर वो आपका करियर हो, आपकी वित्तीय स्थिति हो, आपका स्वास्थ्य हो, शिक्षा हो या प्रेम जीवन हो। तो इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ, क्योंकि यहाँ मिलेगी आपको सभी जानकारी। तो चलिए सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र की बात कर लेते हैं। अभी जो एक सितंबर का दिन है, यानी सितंबर माह की जो शुरुआत हो रही है, माँ लक्ष्मी के प्रिय दिन शुक्रवार के साथ हो रही है। कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि रहेगी और पूर्व भाद्रपद नक्षत्र दोपहर तक है, उसके बाद उत्तर भाद्रपद नक्षत्र लगेगा। धति नाम का योग बना हुआ है जो दोपहर एक बजे तक है और ये शुभ कार्यों के लिए श्रेष्ठ माना जाता है। उसके बाद लगेगा शूल नाम का योग, और शूल नाम का जो योग होता है ये ज़्यादातर अच्छा नहीं माना जाता। अब चंद्रमा कुंभ राशि में सुबह तक ही है, सुबह को ही राशि बदलकर चंद्रमा आ जाएंगे गुरु की राशि मीन राशि में, और सूर्य है अपनी राशि सिंह राशि में। एक मजबूत स्थिति सूर्य की जिसके साथ इस महीने की शुरुआत हो रही है। पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र में रवियोग भी इस दिन बना हुआ है। अब 2 सितंबर का दिन शनिवार का दिन है और कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि है। उत्तर भाद्रपद नक्षत्र दोपहर में और साढ़े बारह बजे से बनेगा रेवती नक्षत्र, और ये रेवती नक्षत्र बहुत अच्छा होता है। और इस दिन जो योग रहेगा वो रहेगा गण नाम का योग। गण नाम का योग जो है बहुत अधिक अच्छा नहीं माना जाता, लेकिन जो बाकी ग्रहों की स्थिति है वो बेहद शुभ है। चंद्रमा मीन राशि में है, सूर्य अपनी राशि सिंह राशि पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र में है, रवि योग इस दिन भी बना है और आपको इस महीने की शुरुआत से ही राजयोग का फल भी मिलने वाला है। किस तरह से मिलेगा चलिए जानते हैं। पहले बात करेंगे एक सितंबर के बारे में। तो आज का दिन बहुत अच्छे तरीके से आपके दिन की शुरुआत हो रही है। हंसी खुशी के साथ, मौज मस्ती के साथ, आनंद से भरा हुआ दिन आपके लिए रहेगा। एक ऐसा दिन जब आपकी ज़िंदगी को आप पूरी तरह से जिएंगे। आज के दिन बहुत सी ऐसी चीज़ें होंगी जो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेंगी, जैसे निवेश करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और देखिए आपको चीज़ें जो हैं उन चीज़ों के बारे में आपको सब कुछ पता है, किस तरीके से आप एक इन, अच्छे इन्वेस्टमेंट के ज़रिए आप अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं, एक अच्छा मुनाफा आप प्राप्त कर सकते हैं। और इन्हीं चीज़ों को माइंड में रखते हुए आप अपने काम की तरफ जुड़ने वाले हैं।
चंद्रमा कहाँ है? मीन राशि में। मीन राशि यानी कि आपके छठे भाव में। छठा भाव जो होता है रोग ऋण शत्रु का तो होता ही है, प्रतियोगिताओं का भी होता है। और आपको ना ये चीज़ें भी पता होंगी कि चीज़ें कहाँ गलत हैं और कब गलत की जा रही हैं। इन बातों को आपने पता लगाने की कोशिश भी की और ये चीज़ें आपके सामने भी आएंगी। चंद्रमा की जो मीन राशि में स्थिति है वो आपको कुछ चीज़ों के मामले में नए सिरे से सोचने का मौका देगी। यानी चाहे आप काम कर रहे हो या आपके कोई भी आपके जीवन में कोई ऐसी चीज़ है जिसको लेकर कुछ ना कुछ आपके माइंड में कुछ चल रहा था, तो आप नए सिरे से चीज़ों को सोचेंगे। कोई समस्या थी तो उसको भी सुलझाने का कार्य करेंगे, खासतौर से घरेलू क्षेत्र से संबंधित। अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार के साथ, अपने हर एक संबंधों को आप अच्छे से ध्यान केंद्रित करते हुए चलेंगे ताकि आप उनको विकसित कर सकें, आप अपने रिश्तों को फल फूल सकें रिश्तों के साथ। और ये जो समय रहेगा, ये ये जो दिन रहेगा, शुक्रवार का दिन है, शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी का दिन है, तो आज के दिन आपके लिए शुभ रंग भी सफ़ेद होने वाला है। सफ़ेद यानी वाइट कलर आज आप पहन सकते हैं। और अगर आपको कोई महत्वपूर्ण कार्य करना है तो शाम को पाँच बजे के बाद करें, पाँच बजे के कार्य बाद कार्य करें। दिन में हो सके तो आज टालें, कोई कार्य आप ना करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आपको आज ऐसी चीज़ें करने की कोशिश करनी है, आज आप ऐसे कदम उठाएंगे जिससे आप अगर बहुत दिनों से किस कुछ लोगों से आप बच रहे थे तो उनका सामना कर पाएँ। आपके मन में ऐसी बातें हो सकती हैं क्योंकि कि आज क्यों ना मैं अपना हिसाब बराबर कर लूँ, लेकिन चीज़ें कहीं ना कहीं आपके लिए सही होंगी, लेकिन उनको सलीके से करना आपके लिए अच्छा होगा। सलीके से करेंगे तो अब बहुत अच्छा रहेगा। खुशी के लिए नए संबंधों की प्रतीक्षा जो कर रहे हैं उनके लिए ये नई चीज़ें भी आपके सामने आने वाली है। बहुत अच्छा समय है उन लोगों के लिए जिनके विवाह की डेट तय हो चुकी है। बहुत उत्तम समय रहेगा। नए महीने की शुरुआत आप अपने होने वाले जीवन साथी के साथ कर सकते हैं, अपने प्रेमी के साथ कर सकते हैं। यात्रा का भी योग बना हुआ है, यात्रा पर जा सकते हैं, लेकिन यात्रा करते समय अपने सामान की सुरक्षा ज़रूर करें। वैवाहिक जीवन में बहुत अच्छा महसूस होगा, प्रेम जीवन तो अच्छा है ही। और धन संपत्ति के मामले में मैं कहूँगी तुला राशि के लोगों के लिए बहुत उपयुक्त दिन है धन के मामले में, और यहाँ तक व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए भी अच्छा है। राजयोग का आपको फल मिलेगा, माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर होगी। गुरु जो कि आपके सप्तम भाव में विराजमान है वो आपके लिए उत्तम रिजल्ट देना शुरू कर देंगे। सूर्य जो कि सिंह राशि में विराजमान है, आपके लाभ भाव में विराजमान है, सूर्य की मजबूत स्थिति वो भी आपके लिए अच्छे रिजल्ट देगी। तो बहुत अच्छा है, ये समय को अच्छे से एंजॉय करें। अब 2 सितंबर की मैं बात करूं, 2 सितंबर का जो दिन है, चंद्रमा मीन राशि छठे भाव में ही है। आप पाएंगे कि अगर आपने नई नई नौकरी प्राप्त की है, नई नौकरी पे आपने ज़रूर जाना शुरू किया है, या ये किसी आपके लिए नई शुरुआत का समय भी हो सकता है, तो आप पाएंगे कि आपके कार्य क्षेत्र में चीज़ें जो हैं वो थोड़ा सा आपको ऐसा लग सकता है कि आपको समझ में नहीं आ रही हैं या फिर आपको थोड़ा डिफ़िकल्टी हो रही है, तो थोड़ा सा समय ज़रूर दें खुद को। अगर आप ऐसे बदलाव से परेशान हैं, वो बदलाव आपको नहीं आ, सूट कर रहा है, तो थोड़ा समय ज़रूर दें, क्योंकि चीज़ों को आपके अनुरूप होने में या आपको चीज़ों से मेल करने में थोड़ा सा समय लगेगा। बाद में उसका लाभ आपको होगा और आप जिन लक्ष्यों को प्राप्त करना चाहते हैं उनके और नज़दीक पहुंचेंगे, इसलिए थोड़ा वक्त ज़रूर देकर चलें। आज आप कुछ आश्चर्यजनक तरीके से चीज़ों की अपेक्षा कर सकते हैं, आपके हित में चीज़ें होंगी। और हाँ, पैतृक संपत्ति प्राप्ति का योग भी बना हुआ है, जिसकी आपने कभी सोचा भी ना हो ऐसी जगह से, ऐसी जगह से, या फिर कह सकते हैं कि जो आपने ना सोचा हो वो काम हो जाए। आपको अप्रत्याशित लाभ मिलने का योग बना हुआ है और आपको कोई सरकारी सहायता मिलने का भी योग है, जिसके लिए आप बहुत अच्छे लाभ का आनंद उठा पाएंगे। अच्छे लाभ का आनंद इस दिन आपको मिलेगा। लव लाइफ की अगर मैं बात करूं तो लव लाइफ के मामले में अच्छा है। आपके मन में बहुत सारा उत्साह होगा अपनी प्रेम जीवन को लेकर। जो अविवाहित लोग हैं ना, उनके लिए बहुत अच्छे दिन हैं ये दोनों। आप साथ साथ मूवी देख सकते हैं, आनंददायक समय एक दूसरे के साथ बिता सकते हैं। ऐसा लगेगा कि जीवन में नीरसता है, नीरसता को आप दूर छोड़ आए हैं, ऐसा समय आपके लिए रहेगा। अब मैं उपाय की बात करूंगी तो उपाय एक मैं बता चुकी हूँ, वाइट कलर आप पहने। दूसरा, आप अपने ना घर में कभी भी कबाड़ को एक जगह कहीं इकट्ठा ना होने दें, इस चीज़ का खास तौर से ध्यान रखें। कई बार होता है ना, कबाड़ को हम एक कोने में इकट्ठा करते रहते हैं या घर की छत पर इकट्ठा करते रहते हैं, तो उस चीज़ को बिल्कुल ना होने दें, तभी आपका जो पारिवारिक जीवन है वो सुचारू रूप से चलेगा। और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।